Hello everyone, welcome to iQuanta. In today's video, we are going to see 100 days roadmap for the CUET UG 2024 exam. So CUET UG के exam बहुत पास आ गए हैं and this video is going to be very helpful for all those students जो CUET UG का exam इस साल दे रहे हैं and in fact बहुत सारे ऐसे students होंगे जो boards के साथ CUET की preparation करेंगे, so ये video उनके लिए और भी ज़्यादा helpful होने वाली है। So watch this video till the end. इसमें हम discuss करेंगे कि English, general test, domains इन तीनों की preparation कैसे करनी चाहिए। एंड अपार्ट फ्रॉम that, सबसे पहले मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ CUET UG 2024 में कंपटीशन का। तो अगर आप एग्जाम की बात करोगे, इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं those are not very tough. ये जेई लेवल के क्वेश्चन नहीं होंगे, टफ नहीं होंगे, लेकिन CUET कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक काफी टफ एग्जाम बन जाता है, because last year 2023 में अप्रॉक्सीमेटली 16 लाख स्टूडेंट्स ने CUET UG के लिए अप्लाई किया था, जिसमें से 12 टू 13 लाख स्टूडेंट्स ने इसका एग्जाम दिया था। एंड अगर आप बात करें टॉप कॉलेजेस में, there are approximately 1 to 1.5 lakh seats, चाहे वो delhi university के टॉप कॉलेजेस हों, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के टॉप कॉलेजेस हों, जामिया जैसे टॉप कॉलेजेस हों। सो, इतनी हमारे पास सीट्स हैं, अच्छा खासा कंपटीशन है, लेकिन इस एग्जाम को क्रैक करना इतना डिफिकल्ट नहीं है। क्यों? इसके सब्जेक्ट्स की वजह से। अगर हम इसके सब्जेक्ट्स को देखें, we have English, general test and domains. अब आप सबको पता होगा कि हर एक यूनिवर्सिटी CUET UG में अपना अलग-अलग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन लेती है, राइट? तो वो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन तो आपको CUET UG की वेबसाइट से मिल जाएगा, which is C U T dot samarth dot A C dot in. आपको यूनिवर्सिटीज में क्लिक करना है, अपनी फेवरेट यूनिवर्सिटी लिखनी है, उसका कोर्स लिखना है, उसके लिए जो सब्जेक्ट चाहिए वो लिखना है। बट अगर मैं आपको बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बताऊं जिससे आप ज्यादा से ज्यादा यूनिवर्सिटीज में अप्लाई कर सकते हो, that will be आप इंग्लिश ले लीजिए, यानी कि एक लैंग्वेज ले लीजिए। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं, आप हिंदी भी ले सकते हो। तो एक लैंग्वेज, जनरल टेस्ट, और अगर आप जो डोमेन ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो, ट्वेल्थ क्लास में, अगर आप उन्हीं को ले लेते हो तो वो आपकी बेस्ट preparation होगी, because चल रहा है boards का सीजन, फरवरी आप boards में बिजी रहेंगे, मार्च पूरा boards में बिजी रहेंगे, boards की preparation अच्छे से कर लीजिए, आपके जो डोमेन्स हैं वो बाय डिफॉल्ट प्रिपेयर हो जाएंगे। सो, इससे ये एग्जाम काफी ईजी बन जाता है, because domains आपके माइंड में फ्रेश होंगे, राइट? एग्जाम डेट्स आपकी ऑलरेडी आ चुकी हैं 15 टू 31 में। देखेंगे कि इंग्लिश और जनरल टेस्ट में ऐसा क्या आता है, राइट? Because ये सब्जेक्ट्स तो आप class ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो, but English and general test आप class ट्वेल्थ में एक तरीके से नहीं पढ़ रहे हो, CUET स्पेसिफिक जो इनमें आता है topic, right? So we'll go ahead month by month देखेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। Okay, let's go ahead and check the strategy for 100 days. सबसे पहले क्योंकि CUET UG का एग्जाम सीजन स्टार्ट हो गया है, बहुत सारे चेंजेस इस साल होंगे, बहुत सारी नई यूनिवर्सिटीज इसमें आएंगी, बहुत सारे नए सब्जेक्ट्स आ सकते हैं, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन जो होते हैं वो बदल सकते हैं हर यूनिवर्सिटी में हर कोर्स के लिए। तो इन सब में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। इनफैक्ट अगर आप CUET UG exam दे भी देते हो, उसके बाद यूनिवर्सिटी की काउंसलिंग होती है जहाँ पे आपको अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में जाकर के उनके काउंसलिंग के लिए रजिस्टर करना होता है। सो ये जो पूरी प्रोसेस है ये काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक होती है स्टूडेंट्स के लिए। एंड अगर आप इन अपडेट्स पे अपना टाइम वेस्ट करोगे, it will be a big loss for you. इसीलिए आपको क्या करना है, you have to go to Instagram and please follow this page CUET underscore updates. This is the biggest page for CUET UG, okay, in India. And अगर आप इस पेज को फॉलो कर लेते हो, आपको मिनट टू मिनट जो भी अपडेट्स होती हैं, जो भी चेंजेस होते हैं, उन सब की इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। इनफैक्ट फॉर क्विक इन्फॉर्मेशन आप क्या कर सकते हो, हमारा Whatsapp Group ज्वाइन कर सकते हो, which you will find in highlights. Okay, इस ग्रुप को अगर आप ज्वाइन कर लेते हो, जो भी अपडेट्स हम Instagram पे पोस्ट करेंगे रिगार्डिंग CUET UG exam, उसका लिंक आपको इस Whatsapp Group में मिल जाएगा। Okay, you can also follow us on YouTube. यहाँ पे हम कुछ फ्री मैराथन्स कराएंगे before CUET UG, which can be a big game changer for you guys. Okay, so चलते हैं आगे एंड देखते हैं कि हमको इन बचे हुए दिनों में क्या करना चाहिए। अब एक बहुत कॉमन डाउट सारे स्टूडेंट्स के माइंड में आता है, वो ये है कि मैं सेल्फ preparation करूं या कोचिंग करूं। सो मैं यहाँ पे एक क्लियर बाइफर्केशन आपको देता हूँ कि किन स्टूडेंट्स को कोचिंग लेनी चाहिए, किन को सेल्फ preparation करनी चाहिए। देखिए, एग्जाम जो है ये दोनों तरीके से क्रैक हो सकता है, सेल्फ preparation से भी और कोचिंग से भी। बट यहाँ पे कुछ चीजें हैं, राइट, क्योंकि हम सब में कुछ कुछ इश्यूज होते हैं जिसकी वजह से हम क्या करते हैं, अपनी preparation को अच्छे से नहीं कर पाते हैं। सो अगर आप में ये इश्यूज हैं, आपको लगता है कि कोचिंग मेरे लिए ये प्रॉब्लम सॉल्व कर रही है, then you can definitely go for a coaching. Otherwise mainly issues self preparation में जो आते हैं वो है मटेरियल हंट, यानी कि आपको बार बार करेक्ट मटेरियल सर्च करना पड़ता है, राइट। कोचिंग आपके लिए क्या करती है, जो बिल्कुल रेलेवेंट मटेरियल होता है, करेक्ट मटेरियल होता है, वो आपको दे देती है एंड आपको उसी में से पढ़ना है। Definitely you will get really good results. Second is right material issues. कई बार हमको ये थॉट्स आते हैं या हमें दोस्तों से सुनने में आता है कि ये भी CUET में आएगा, वो भी CUET में आएगा, सो एक्चुअली क्या आएगा, ये क्वेश्चन हमारे माइंड में होता है। कई बार हम गलत टॉपिक पढ़ के अपना टाइम वेस्ट कर देते हैं और वो CUET में आता भी नहीं, एग्जाम में आता भी नहीं है। सो कंटेंट रेलेवेंसी कोचिंग आपके लिए रखती है। थर्ड is doubt clarification, क्योंकि आप preparation कर रहे हो इतने टाइट टाइम में, बहुत सारे doubts आएंगे, so there should be someone जो आपके doubts क्लियर कर दे टाइम टू टाइम, तो कोचिंग आपके लिए वो भी इश्यू सॉल्व कर देती है। सेकंड is discipline issues, ये सबसे बड़ा इशू है। आप प्लान तो कर लेते हैं, टाइम टेबल सबके पास है, लेकिन फॉलो कैसे करें? तो अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिसको डिसिप्लिन के बहुत इश्यूज हैं, डेफिनेटली होते हैं, पूरी दुनिया में ये प्रॉब्लम है डिसिप्लिन की। तो अगर आपको लगता है कि मैं इतना डिसिप्लिन नहीं रह पाता हूँ, बट एक कोचिंग मेरे को डिसिप्लिन बना देती है, एक स्केड्यूल दे देती है, जिसके थ्रू मैं क्या करूंगा, मेरे पास एक परफेक्ट टाइम है पढ़ने का, राइट, तो आप उस स्केड्यूल को फॉलो कर पाते हो, डिसिप्लिन रह पाते हो। That is something which coaching solves for you. Then next is no guidance. अब प्रॉब्लम ये होती है, कई बार हम preparation के टाइम पे कोई ऐसा टॉपिक आ जाता है कि हम बहुत लो फील करते हैं, हमें उतना मोटिवेशन नहीं रहता है, राइट। सो वहाँ पे क्या रहता है कि you can always seek guidance from your mentors, right. At last lack of motivation. देखिए सेल्फ preparation में ये होता है कि आप अकेले पढ़ रहे होते हैं मोस्टली, तो कई बार आपको ऐसा लगता है कि क्या शायद मैं ज़्यादा पढ़ रहा हूँ या शायद मैं कम पढ़ रहा हूँ, तो वहाँ पे मोटिवेशन की बहुत कमी रहती है। लेकिन अगर आप एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स के साथ पढ़ रहे हो, अगर वो पढ़ रहे हैं तो आपको भी मोटिवेशन रहता है कि मुझे भी पढ़ना चाहिए। सो ये सारे रीजंस मिल करके आपको एक अच्छा रिजल्ट जनरेट करने में बहुत हेल्प करते हैं। So on the basis of these factors you can decide whether you have to go for a coaching और not. So talking about iQuanta CUET courses, we have a Specific course for CUET UG 2024 which is coming up in March. It is our crash course. Last year इस कोर्स से 200 स्टूडेंट्स 100 परसेंटाइल लेकर आए थे। I also show you the results. Results हमारी वेबसाइट पे भी हैं, कोर्सेज हमारी वेबसाइट पे लिस्टेड हैं, iquanta.in/cuet। आप सारे डिटेल्स यहाँ जाके देख सकते हो। फॉर फर्दर डिस्काउंट्स इस वेबसाइट पे जो नंबर अवेलेबल होगा टॉप राइट कॉर्नर पे, आप हमको कॉल कर सकते हो। Fine. So if I just take you to the results, then we had really good results in 2023 last year. You can check all these results on our page as well. Many of them are in Delhi universities and other top universities. CUET में कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज वालों का तो बोलबाला रहता ही है, they score full out of full, right? So ये चीजें हैं। सो फाइनली आते हैं अपने रोड मैप पे। देखिए हमारे पास जो मंथ है that is February month. इसमें डेफिनेटली सारे लोग अपनी boards की preparation में लगे होते हैं। सो, इस मंथ का मैक्सिमम यूज कीजिए, because February and March specifically आपको बहुत ज़्यादा पुश करेंगे डोमेन्स की preparation में। और अगर आप CUET में 5 या 6 सब्जेक्ट ले रहे हो, सपोज आप इंग्लिश, जनरल टेस्ट, उसके साथ 3 या 4 डोमेन्स ले रहे हो, तो आपका जो मैक्सिमम पोर्शन है वो डोमेन्स का है, because आप इंग्लिश जनरल टेस्ट तो 2 ही सब्जेक्ट हुए, लेकिन डोमेन्स 3 से 4 होंगे, तो आपकी जो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ preparation है, more than 50% of preparation, 60-70% preparation domains की preparation से हो जाती है, जो कि डायरेक्टली बोर्ड से ही आती है, because CUET UG ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर लिखा है कि वो class ट्वेल्थ का एनसीईआरटी का सिलेबस ही पूछेंगे। उन्होंने वेबसाइट पर लिखा भी हुआ है अपना सिलेबस, वहां जाके आप देख सकते हो, ठीक है। बट फरवरी में एग्जैक्टली हमें क्या करना चाहिए, हमें क्योंकि डोमेन सेम होंगे class ट्वेल्थ वाले, हमें डोमेन्स पे पूरा फोकस करना चाहिए। ओके, तो पहला पॉइंट है prepare for boards, domains will be sorted. अगर आपने boards की preparation अच्छी कर ली तो आपके डोमेन्स वैसे ही क्रैक हो जाएंगे, because syllabus same है, उल्टा आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस आंसर करने हैं CUET UG में, जो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं होंगे, right. Then prepare notes for quick revision later. Boards के साथ साथ शायद आपने boards के preparation से पहले भी अपनी क्लासेस में नोट्स प्रिपेयर करे होंगे, उन नोट्स को रीयूज कीजिए, वो आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं, राइट। लास्ट ईयर जो भी स्टूडेंट्स boards में अच्छा कर रहे थे, when boards results were out, मैंने देखा कि जितने भी स्टूडेंट्स एटीज़ या नाइन्टीज़ में परसेंटेज लेकर आए थे, उन्होंने CUET UG में बहुत अच्छा रिजल्ट दिया। Fine. If you are a dropper, finish domains and start English and GT. Now देखिए, डोमेन्स तो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो हम पूरा ट्वेल्थ की बिगिनिंग से पढ़ते हुए आ रहे हैं बोर्ड तक, और वही हम CUET में भी देंगे, लेकिन इंग्लिश और जनरल टेस्ट डिसाइडर्स बन जाते हैं, because English जो स्पेसिफिक CUET में आती है, जिसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस होते हैं, ग्रामर होती है, वोकैबुलरी होती है, ये हम बहुत ज़्यादा क्लास इलेवन ट्वेल्व में एनकाउंटर नहीं करते हैं, राइट। सो अगर आप एक ड्रॉपर हो, आप सबसे पहले डोमेन्स फिनिश कर लीजिए, राइट, उसके मॉक टेस्ट देने स्टार्ट कर दीजिए एंड साथ में स्टार्ट कर दीजिए English and general test, because ये बनेंगे आपके लास्ट में डिसाइडर्स। बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं delhi university के अंदर भी और बाकी यूनिवर्सिटीज में भी जहाँ पे जनरल टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब अगर आप जनरल टेस्ट का सिलेबस CUET की वेबसाइट पे जाके देखोगे, उन्होंने क्लियरली टॉपिक्स मेंशन नहीं करे हुए हैं। So this is one such problem, right, जो आप सेल्फ preparation में फेस करते हो। टॉपिक नहीं लिखा है तो क्या पढ़ें। So that is something which coaching solve for you कि एग्जैक्टली आपको क्या पढ़ना है। We will analyze the past year papers and give the syllabus to you accordingly.
Then next is any two subjects every day, 20 to 30 questions of each. अगर ये स्ट्रेटेजी आप फेब से फॉलो करते हो या फिर आप मान लीजिए मार्च से फॉलो करते हो, इनफैक्ट अप्रैल में भी स्टार्ट करते हो, you have to go like this. अपना डेली एक अचीवेबल गोल रखिए जिसमें आप क्या करोगे, एक particular number of question, specifically MCQs की बात मैं कर रहा हूँ, एमसीक्यू बेस्ड मटेरियल कीजिए, because CUET UG का पूरा पेपर एमसीक्यू बेस्ड है। आपको वहाँ 45 मिनट्स के अंदर पूरे डोमेन्स और इंग्लिश के पेपर सॉल्व करने हैं। जनरल टेस्ट में आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलेगा, बट वहाँ क्वेश्चंस भी ज़्यादा है, राइट। सो इसके लिए आपके हाथ में होनी चाहिए स्पीड और फिनिश, राइट। Because ऐसा ना हो कि आप एक सब्जेक्टिव एग्जाम की तरह वहाँ पे अप्रोच रख रहे हो, आपको ऑप्शंस का यूज करना होता है, ऑप्शंस एलिमिनेट करने होते हैं, कई बार ऑप्शंस ही आपको हेल्प कर जाते हैं, राइट। तो एमसीक्यू की एक आर्ट होती है अलग सॉल्व करने की, वो आपको डेवलप करनी है by solving 20 to 30 questions of each subject every day. और एमसीक्यू में क्या ही है, you will read maximum 1 to 2 lines and mark the answer, आपको वहाँ थ्योरी तो लिखनी नहीं है, तो ये फटाफट हो जाता है, राइट। अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट से दो से ज्यादा सब्जेक्ट कर सकता है, definitely go for the third subject as well, right. Now ये स्ट्रेटेजी है जो अभी से स्टार्ट कर रहा है। अगर आप अप्रैल से स्टार्ट करते हो आपको 3 से 4 सब्जेक्ट डेली करने पड़ेंगे। Next is finish PYQs of topics in parallel. अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, because क्या क्वेश्चंस का लेवल है ये जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो भी टॉपिक्स आप कर रहे हो उसका previous year question paper, again मैंने iQuanta के CUET अपडेट्स जो Instagram हैंडल है वहां पे हाईलाइट्स में आपको पास पेपर्स मिल जाएंगे, आप वहां जाकर के उनका लेवल चेक कर सकते हो एक्चुअल पेपर्स का। Next is ask doubts in CUET WhatsApp group. So मैंने आपको बताया था, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक Whatsapp Group का लिंक डाला हुआ है, वहां पे जाकर के अपने डाउट्स पूछ सकते हो, फटाफट वो डाउट्स क्लैरिफाई होंगे, आप मोटिवेटेड भी रहोगे। Next is pay equal attention to all the subjects. अब ऐसा होता है कि बच्चे डोमेन्स तो कर लेते हैं बट इंग्लिश जनरल टेस्ट में बहुत ज़्यादा अटेंशन नहीं देते, एंड लास्ट में यही सब्जेक्ट्स उनको उनकी रैंक गिरा देते हैं, परसेंटाइल गिरा देते हैं, एंड बहुत छोटे छोटे मार्क्स से, बहुत छोटे डिफरेंस से आप टॉप कॉलेज को मिस आउट कर सकते हो। तो इसलिए आपको सारे सब्जेक्ट्स में अच्छा करना है। Fine. Then note down weak topics in each subject, क्योंकि आपको भी खुद पता है कि मेरा कौन सा सब्जेक्ट वीक है, ट्राई कीजिए कि वो स्ट्रांग हो जाए। कई बार ऐसा होता है डिफिकल्ट सब, डिफिकल्ट सब्जेक्ट में ईजी क्वेश्चंस आ जाते हैं। सो अगर आप बेसिक करके जा रहे हो वो आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस देने में हेल्प कर सकता है। This was the plan for February. Finally आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है CUET की, वो है C U T dot samarth dot A C dot in. आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन गैदर करनी है, किसी और थर्ड पार्टी सोर्स पे आपको ट्रस्ट नहीं करना है, सारे इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से गैदर करोगे। अदरवाइज अगर आपको समझ में नहीं आ रही इनकी इन्फॉर्मेशन दी हुई, you can always message us on the CUET UG Instagram handle, okay, which is CUET updates. Now let us go to the strategy for March. March में आपके boards खत्म हो जाएंगे, बट पूरा जो मंथ होगा डेफिनेटली boards में ही जाएगा, राइट। तो आप यहाँ टारगेट कीजिए 100% सिलेबस कंप्लीशन इन डोमेन्स। ये दोनों के लिए है, जो boards दे रहे हैं वो तो कवर करेंगे 100% सिलेबस, लेकिन जो ड्रॉपर्स हैं उनको भी मैं बोलूंगा कि मार्च आते आते अपना पूरा सिलेबस खत्म कर लीजिए, ओके। Because आप यहाँ से काउंट करते हो तो 31 डेज मार्च के आपके पास, अप्रोक्सीमेटली 17 टू 18 डेज आपके फरवरी में भी बचे हुए हैं, राइट। तो 40-50 दिन में आप सिलेबस चाहो तो कंप्लीट कर सकते हो, डेली 6 से 7 घंटा दे करके, क्योंकि boards वाले तो ऑटोमेटिकली कर ही रहे हैं डोमेन्स, राइट, लेकिन जो ड्रॉपर्स हैं उनको ये करना चाहिए। Then collect material for English and general test. So हमारा जो Whatsapp Group है, मैं वहां पे इंग्लिश एंड जनरल टेस्ट की एक पीडीएफ डालूंगा जिसमें बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं विद आंसर्स।
आप उसको ले सकते हो, ठीक है। So do join the Whatsapp group, okay. मैं आपको मटेरियल दे दूंगा इंग्लिश और जनरल टेस्ट के लिए, बट आपको अगर पढ़ना है वो कंसेप्ट समझ में नहीं आ रहे, then in that case you can go for our crash course as well. If feeling bored, solve 5 to 10 questions of English and general test. अब आप साल भर से डोमेन पढ़ते आ रहे हो और आप बोर हो गए हो, तो आप साथ में इंग्लिश और जनरल टेस्ट थोड़ा सा अपना <clears throat> टेस्ट ऑफ क्वेश्चंस बदलने के लिए कर सकते हो डेफिनेटली, ठीक है। इससे आपका क्या होगा, साइड बाय साइड छोटी मोटी preparation होती जाएगी। प्रैक्टिस मोड पूरे मार्च में ऑन रहना चाहिए, okay, specially for droppers, because boards वालों का तो ऑन ही है। Check PYQs to जज CUET UG exam level. Exam level का पता होना बहुत जरूरी है, because मान लीजिए CUET UG में कोई टफ क्वेश्चन आता है और वो एक टाइम वेस्ट करने वाला क्वेश्चन है, वो एक ट्रैप हो सकता है, तो आपको क्या करना है, उस क्वेश्चन को छोड़ना भी आना चाहिए। कई बच्चे क्वेश्चन को अपनी ईगो पे ले लेते हैं, सारा टाइम उसी में वेस्ट कर देते हैं, वो आपको नहीं करना है। आपको ईजी क्वेश्चन, ईजी अपॉर्चुनिटीज, अच्छी अपॉर्चुनिटीज क्वेश्चन पेपर से लेनी है, राइट, जो क्वेश्चन सॉल्वेबल है उस टाइम लिमिट के अंदर, फाइन। तो एक बार देख लीजिए कि जो आप मटेरियल कर रहे हो उस लेवल का क्वेश्चन CUET में आता भी है नहीं आता। अगर नहीं आता है then do not solve that, okay. Start mocks of domains next month. इसके नेक्स्ट मंथ अप्रैल में आपके डोमेन्स के मॉक स्टार्ट हो जाने चाहिए, बिकॉज आपने यहाँ तक सिलेबस अपना कंप्लीट कर लिया होगा, राइट। सो डोमेन्स के मॉक पैरेलल में दीजिए, इंग्लिश एंड जीटी पढ़ते रहिए, इंप्रूव करते रहिए, डाउट्स पूछते रहिए, ठीक है। एंड सून आपको इंग्लिश एंड जीटी के भी मॉक स्टार्ट करने हैं। तो आप क्या कर सकते हो, एक मॉक दे सकते हो डेली बेसिस पे, या फिर ऑल्टरनेट डेज पे एक एक मॉक दे सकते हो, ठीक है। iQuanta में we have a mock test series जहां पे हम आपको हर एक सब्जेक्ट के 10 मॉक्स देते हैं, तो आप इंग्लिश, जनरल टेस्ट और 3 से 4 डोमेन्स, कोई भी डोमेन्स का मॉक हमसे ले सकते हो। वो प्रोडक्ट भी आपको iquanta dot in slash C U T हमारी वेबसाइट पे मिल जाएगा। Then 2 mocks every day of domains plus analysis. देखिए, अगर आपके पास, आप उन स्टूडेंट्स में से हो जिनको ऐसा लग रहा है कि मैंने boards में बहुत अच्छा कर दिया है, राइट, सो आप अपने मॉक्स की जो फ्रीक्वेंसी इसको बढ़ा सकते हो, 2 मॉक्स डेली दे सकते हो आप, ठीक है। बट अगर आपको लगता है कि ये ज्यादा है, लोअर इट डाउन। देखिए, कभी भी आपको वो स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करनी जो मैंने बता दी, right. You have to take some of my strategy and some of yours, because आप ही को पता है आपका दिन कैसा जाता है, आप कितना पढ़ पाते हो, तो थोड़ा सा स्ट्रेटजी को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कीजिए। That's the strategy of March. Now you guys are free, boards are over. Let us see हमें अप्रैल में क्या करना चाहिए। फाइन, अप्रैल में फाइनली आपके boards हो जाएंगे खत्म। Start English and general test with revision of domains. Domains का आपको रिवीजन करना है, थोड़े बहुत एमसीक्यूज करने हैं, बट साथ में आपको कंसेप्ट पढ़ना है इंग्लिश और जनरल टेस्ट का, because now you guys are free, ठीक है। इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे 100 परसेंटाइल स्कोर करते हैं, अगर आप लास्ट ईयर उससे पिछले ईयर का डेटा देखो। सो इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट आपके लिए बन सकता है जिसमें मैक्सिमम लोग 100 परसेंटाइल स्कोर करेंगे, तो इसको तो छोड़िएगा ही मत। जनरल टेस्ट ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें काफी बच्चे ज्यादा सॉल्व नहीं कर पाते हैं, बिकॉज जनरल टेस्ट के अंदर 3 सब्जेक्ट्स हैं। पहला तो आपको 6 टू 8 की मैथ्स है जिसको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बोलते हैं, then logical reasoning and third is GK, right. तो 3 सब्जेक्ट का मिक्सचर है general test, that is the reason काफी बच्चे इसमें अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाते हैं। बट अगर आप स्टार्ट कर देते हो टाइम से, आप अच्छा खासा कर सकते हो, बिकॉज इसकी जो मैथ्स होती है वो class 8 तक की होती है, राइट। जीके एक रटने वाला सब्जेक्ट है, you have to mug up things in GK, And third is logical reasoning, which is again not a very difficult subject, काफी इजी सब्जेक्ट है लॉजिकल रीजनिंग CUET के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो। Then make a schedule for English and general test, because अब आप फ्री हो गए हो, अगर आपको ऐसा लग रहा है आप बहुत डिसओरिएंटेड वे में पढ़ रहे हो, कोई तरीका नहीं है पढ़ने का, तो आप एक स्केड्यूल बना सकते हो कि दिन में मुझे डेढ़ से दो घंटा इंग्लिश पढ़नी है, डेढ़ से दो घंटा जनरल टेस्ट, बाकी टाइम आप डोमेन्स का मॉक और रिवीजन कर सकते हो, ठीक है। Learn a topic, solve forty plus questions of each. किसी भी टॉपिक को जो आप कर रहे हो उसके सबके चालीस एमसीक्यूज आपको लगाने ही लगाने हैं, बिकॉज एमसीक्यूज से क्या होगा, जितने ज्यादा आप एमसीक्यू सॉल्व करोगे उतनी प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी कि एग्जाम में सेम टाइप का क्वेश्चन आ जाए। Next is practice mode on, again four to five hours every day. आपको दिन में हर दिन तीन से चार घंटा, चार से पांच घंटा या उससे ज्यादा अगर पॉसिबल है प्रैक्टिस करनी चाहिए। Next is ask lot of doubts. इतनी प्रैक्टिस करें तो डाउट्स तो आएंगे ही, you have to get them clarified. For that you can join our Whatsapp group. Then finish PYQs of last two years, it will boost your confidence. <clears throat> हम सब लोग preparation तो कर लेते हैं, हमें कभी-कभी लगता है कि हमारी preparation में कुछ बच रहा है, and that is sometimes the previous year question papers. तो CUET अभी सिर्फ दो साल ही हुआ है, 2022 और 23 में, ये ती-, CUET का तीसरा साल है। आप पिछले साल के सिर्फ दो ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, इनको जाके करके अगर कर लेते हो आपको कभी फील नहीं होगा कि मेरी preparation में कोई गैप है। फाइन, सो ये आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने में बहुत हेल्प करेंगे। Next is two mocks every day of any two subjects plus analysis. देखिए मॉक्स देना तो अच्छा ही होता है, बट उसकी एनालिसिस भी बहुत जरूरी है, बिकॉज अगर आप मॉक्स में एनालिसिस नहीं कर रहे हो, मॉक को चेक नहीं कर रहे हो कि मेरी दिक्कत क्या है, मैं क्यों नहीं स्कोर कर पा रहा हूँ ज़्यादा, वो वेस्ट है। It will be like a set of random questions, right? फिर वो एक मॉक नहीं रहेगा। तो मॉक आपको ये बताता है कि उस पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में आप कैसी परफॉर्मेंस दे पा रहे हो, और आप क्या अच्छा कर सकते थे, और दस नंबर कैसे अरेंज कर सकते थे, और टॉप में कैसे जा सकते थे। सो इसीलिए एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। जो वीक चीज़ें आपको दिखती हैं अपने मॉक में, उसको आप कंप्लीट कीजिए by going back to the topic. देखिए कि इसमें मुझे क्या नहीं आता है, and then again next mock में उसको स्ट्रॉन्ग करके आइए। डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस भी अच्छा होगा नेक्स्ट मॉक के लिए। Fine, for doubt clarification join the WhatsApp group. Again this is a must. Okay, let's go to the strategy of May. May आपका लास्ट लैप है, फिफ्टीन मई से CUET के एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। अभी तक तो ऐसी न्यूज़ है, शायद पीछे भी हो सकते हैं, but get prepared for fifteen May. अब पंद्रह दिन आपको क्या करना है, मैराथन्स अटेंड करने हैं। So marathons will be long long sessions, जहाँ पे एक एक सेशन में साठ सत्तर अस्सी क्वेश्चन होंगे हर एक सब्जेक्ट के। We will also be conducting marathons on our YouTube channel, so उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो। सो अटेंड मैराथन्स, देखिए कि और क्या कर सकते हैं, साथ में solve questions from random topics. अब क्योंकि आप जब एक एग्जाम देने जाते हो, आप सिर्फ एक टॉपिक से क्वेश्चन नहीं करते हो, there are question from various topics. एक क्वेश्चन आपका किसी चैप्टर वन का हो सकता है, फिर चैप्टर टेन का हो सकता है, चैप्टर फिफ्टीन का हो सकता है। तो आपका जो ब्रेन होता है वो एग्जाम के टाइम पे बहुत स्विच करता है, राइट। सो उसकी प्रैक्टिस कैसे करोगे आप? रैंडम टॉपिक से क्वेश्चन करोगे, राइट। एक क्वेश्चन बैंक उठाइए, या फिर मैं बोलूंगा कि मॉक्स ही दीजिए। Mocks are the best way. Mocks के अंदर आपका क्या होगा, बिल्कुल जैसा एक्चुअल पेपर आता है वैसे ही मॉक होता है। ज्यादा से ज्यादा मॉक्स दीजिए, which is going to help you with practicing random topics. Then three mocks every day of any three subjects and analysis. Because आपने अच्छा खासा सिलेबस कर लिया होगा CUET UG का, काफी ज्यादा प्रैक्टिस कर ली होगी, काफी डाउट्स क्लैरिफाई हो गए होंगे।
आप मॉक की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दीजिए, क्योंकि इसका एक मॉक बहुत छोटा होता है। एक मॉक होता है आपका अप्रॉक्सीमेटली 45 मिनट्स का। अगर आप डोमेन्स और इंग्लिश का दोगे, जनरल टेस्ट का मॉक जो होगा वो 60 मिनट्स का होगा। तो बहुत ईजिली हमारे लिए पॉसिबल अगर हम 45 मिनट्स के तीन मॉक, एक सुबह, एक दिन में, एक शाम को दे पाए, then that is very good, very good. Okay, mocks definitely दीजिए। Then practice and test mode on. तो इस पूरे महीने आपको टेस्ट मोड में रहना है, मॉक्स दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। मॉक्स दीजिए, अपनी वीकनेस पता कीजिए, उसका टॉपिक पढ़िए, नेक्स्ट दिन आप वापस जाकर के क्या कीजिए, मॉक दीजिए। Then ask a lot of doubts and build confidence. जितने ज़्यादा डाउट पूछोगे उतने आपके डाउट्स क्लियर होंगे, कंसेप्ट क्लियर होंगे। Solve more in your head and scribble. अब CUET UG ऐसा एग्जाम है जहां पे आप स्टेप वाइज चीजें नहीं करोगे। एक क्वेश्चन आपको दिखता है, आपको पढ़ के थोड़ा बहुत ब्रेन में सोचने का हेल्प, ट्राई करना है, and then you have to keep scribbling in parallel, यानी कि छोटा बहुत अपनी नोटबुक में लिखते रहिए कुछ ना कुछ फॉर्मूला, इक्वेशंस, इससे आपका हाथ भी चलेगा। Because आप जब घर में हो और सिर्फ देख रहे हो क्वेश्चंस को, वो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। आप बिल्कुल ऐसा समझिए मॉक देते वक्त कि मैं एक्चुअल एग्जाम में ही बैठा हूँ, ओके। एंड स्क्रिबल करते रहिए, इससे आपकी ये बेसिकली हमारा हाथ थक जाता है कभी कभी एग्जाम में करते हुए, वो इश्यू आपको नहीं आएगा, ठीक है। एंड स्पेसिफिकली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन पेपर्स के लिए जहाँ बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन लगती है। थ्योरी बेस्ड एग्जाम में तो आपको कुछ स्क्रिबल नहीं करना है, कुछ लिखना नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस बेस में करना है। Then revise formulas in formula based subjects. तो जो आपका मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, और कोई ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे बहुत ज़्यादा फॉर्मूले होते हैं, तो एक बार फॉर्मूला रिवाइज कर लीजिए। एंड फाइनली एक दिन पहले एग्जाम के आप चाहो तो पढ़ भी सकते हो, बट I would suggest कि थोड़ा रेस्ट कीजिए, because आपको एनर्जी बचानी है नेक्स्ट दिन के लिए। नेक्स्ट दिन ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि CUET में कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके दो से तीन, तीन से चार सब्जेक्ट एक ही दिन में हो जाते हैं। तो अगर आप पिछले दिन भी पूरी एनर्जी वेस्ट कर रहे थे तो नेक्स्ट डे आप एक दो पेपर दे करके बहुत वीक फील कर सकते हो, ड्यू टू which जो नेक्स्ट पेपर होता है आपका उसमें परफॉर्मेंस डाउन जा सकती है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि एक दिन पहले रिलैक्स कीजिए, आराम कीजिए, ठीक है। And watch your favourite movie, go to your favourite restaurant, family के साथ बाहर जाइए and get prepared for the exam, ठीक है। That's all with the strategy of CUET UG 2024. So let us quickly see कि iQuanta के CUET UG 2024 crash course में क्या-क्या चीज़ें हैं। मैं आपको फीचर्स फटाफट बता देता हूँ। सो ये स्टार्ट हो रहा है मार्च के एंड में। अगर हम देखें सब्जेक्ट्स तो will be covering English language, domain subjects, general test, आपको प्रैक्टिस के लिए असाइनमेंट्स मिलेंगे, साथ में आपको मॉक टेस्ट सीरीज मिलेगी एंड टाइमिंग्स हमारी रहेंगी मॉर्निंग नाइन एम ऑनवर्ड्स। ओके, हर एक सब्जेक्ट की एक एक घंटे की क्लास होगी। Then English की अगर हम बात करें तो यहाँ पे लाइव क्लासेस होंगी आपकी, जस्ट इन केस अगर आप क्लास मिस कर देते हो उनकी रिकॉर्डिंग्स भी आपको मिल जाएंगी। ओके, साथ में आपको मिलेंगे एमसीक्यू assignments which I was talking about. So this could be the right source जहां से आप correct set of material practice कर सकते हो। साथ में हम आपको इंग्लिश और जनरल टेस्ट की एक पीडीएफ भी देंगे जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं along with solutions. Fine, talking about domain subjects, domain subjects आप ऑलरेडी पढ़ के आ रहे हो, इसका क्विकली हम एक रिविजन करेंगे। अगेन इसमें भी जो है आपकी सारी क्लासेस होंगी which will be live. So अगर आपको पता करना है हमारे पास कौन-कौन से डोमेन सब्जेक्ट्स हैं, you can simply give us a call over here. Okay, talking about general test, हम क्वांट्स, लॉजिकल रीजनिंग, जीके सब कुछ कवर करेंगे in form of live classes and along with that आपको प्रैक्टिस मटेरियल भी मिलेगा।
साथ में क्लासेस के बाद अगर आपको और प्रैक्टिस करनी है then we have thousand plus questions of English, domains and general test as well. So इनको भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो एंड ये अवेलेबल रहेंगे विद 24/7 डाउट सॉल्विंग। कोई भी डाउट आपको आता है आप उसका पिक्चर लेकर के हमारे Whatsapp Group में डाल सकते हो and get your doubts clarified. Finally mocks, जो भी सब्जेक्ट आप हमारे क्रैश कोर्स में लोगे, क्रैश कोर्स में basically it is a combination of English, general test and 3 से 4 डोमेन्स आप ले सकते हो। सबके 10 मॉक्स रहेंगे, फुल मॉक्स, जो बिल्कुल लेटेस्ट CUET UG के एग्जाम पैटर्न पर बेस्ड है। साथ में हम आपको देंगे पास पेपर्स की PDF and detail solutions and timings will be approximately 5 से 6 आवर्स आपकी डेली बेसिस पे क्लास होगी एंड सारी क्लासेस की जो लेंथ रहेगी वो अप्रॉक्सीमेटली 1 आवर प्लस रहेगी। ओके, फाइनल जो लास्ट फ्यू डेज होंगे उनमें हम वन शॉट मैराथन्स करेंगे and you can read more about the crash course from here. If you want to buy it you can purchase it from here. अगर आपको कोई कूपन कोड चाहिए इसके ऊपर, if you have perform really well in class 10 and 11th, okay, अगर आप एक ड्रॉपर और 12th में आपकी अच्छी परसेंटेज थी, you will get coupon code for extra discount. So you can always join the Whatsapp group और उसके एडमिन्स को आप टेक्स्ट कर सकते हो फॉर फर्दर डिस्काउंट्स। सो अगर आपको एक स्ट्रक्चर्ड वे में अपनी CUET UG की preparation करनी है, you can always go for this crash course. Website link is iquanta.in/cuet. ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। So that's all with the 4 month strategy. And then if you have any doubts, keep coming back to iQuanta for all such updates and all the best for your CUET UG exams.